और एक railway exam railway group D के most expected question series का वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों इस series में हम total 999 question discuss करेंगे हम अपना target खतम करेंगे 17 September से पहले यानि 17 September से पहले जिस दिन से की railway group D exam सुरू हो रहा है उस दिन से पहले हम अपना सारा सवाल खतम कर देंगे अब आप लोगों के सामने ये सवाल आ रहा होगा कि ये कैसे most expected question है ओके ये जो 999 question हम discuss करेंगे ये कैसे most expected है ये किस पर आधारीत है दोस्तों आपको बता दूँ ये strictly railway group D के previous year question और इस बार के railway LP technician के सारे shift के question आपको तो पता होगा कि मैंने सारा shift का analysis किया था और दोस्तों NTPC exam यानि जो अभी 2015-16 में एक station master का exam हो था इन सब के उपर आधारीत रहेंगे दोस्तों इस series के सारे question मैं बड़ी मेहनाच से चुन-चुन के बनाऊंगा एक भी question फाक्तुका नहीं बनाऊंगा दोस्तों हम एक वीडियो में लगभग 25 question discuss करेंगे और उससे related और भी 50 question discuss करेंगे यानि अगर आप एक वीडियो देखेंगे तो आपका 75 question सीख लेंगे उसके साथ साथ याद भी हो जाएगा और दोस्तों सारा science के question को full concept से पढ़ेंगे दोस्तों इससे पहले मैंने railway ALP technician के भी expected question बनाये थे जाकर करके उसको भी देख लीजिए उसमें भी काफी important question है उन सारे question का भी काफी chance है रेले कुटी में आने का इसलिए जाके उसको भी देख लीजिए दोस्तों मैं guarantee के साथ कह सकता हूँ अगर आप इस 999 question का series को ध्यान से देखेंगे तो आपका 50 question में से लगभग 35 question complete हो जाएगा हो सकता है कि आपको direct question ना मिले लेकिन इसी के जैसा ही question मिलेंगे नाम change कर सकता है, place change कर सकता है इसलिए दोस्तों आपको request है कि एक दिन में 15-20 मिनिट बस मेरा channel में आगे एक वीडियो देखिए इस series का, इस series के रोज आपको एक या दो वीडियो मिलेंगे उससे ज्यादा भी मिल सकते हैं, जिससे कि आपका काफी मदाद होगा और आपका selection पक्का हो जाएगा अगर आप चाहेंगे, मैं तो रिजिनिंग के भी इस तरह के series शुरू कर दूँगा तो फिर चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का series शुरू करते हैं तो पहला question है, which national highways connect Delhi to कलकता कौन सा राष्ट्री राजमार्क जो कि दिल्ली और कलकता को जोडता है दोस्तों इसका answer होगा NH2 दोस्तों ये काफी important है क्योंकि एक group D exam में भी आया था 2008 में और दोस्तों साथ-साथ ये NTPC exam में भी आया था जो कि अभी recently 2016 में हुआ था इसलिए चले कुछ और भी इसके related question देखते हैं अभी मैं जितना भी question बोलूँगा उसको note down कर लिजएगा क्योंकि ये काफी important है इसका आने का पूरी chance है देखे श्री नगर और कन्या कुमारी को कौन सा NH connect करता है बताए NH44 और NH44 का longest national highway in India है ये भी सवाल आ सकता है exam में और दोस्तों इसका लंबाई कितना है 3745 किलोमेटर यानि 2327 माइल इससे आपको तिंचार कोशिन मिल जाएंगे और दोस्तों next NH है कि NH47A दोस्तों ये काफी important है क्योंकि दोस्तों ये इंडिया का सबसे छोटा जातिय राजपत है यानि सबसे सटेश्ट national highway है इसको भी आत कर लिजिए 47A और ये कहां से शुरू होता है दोस्तों ये शुरू होता है NH47 कहां कि कुंदानूर से कुंदानूर के NH47 से ये शुरू होता है देखिए एक question से हमें 3-4 question मिलके सबको note down कर लिया आपको इसी तरह से त्यारी करना चाहिए कि previous year का एक सवाल उठा लिया और उसके related 3-4 सवाल पढ़ लिया और इसी तरह से क्या होता है कि खुद के अंदर confidence भी आ जाता है चलिए next question देखते हैं question number 2 है 27th ब्यास समान आवार किसको मिला है बताए इसका अंसर क्या होगा तोस्तों इसका अंसर होगा ममता कालिया ममता कालिया को 27th ब्यास समान आवार मिला है चलिए इसके related भी 5 चा कोशिन देखते हैं देखे सबको तुरंती नोड़ान कर लिजे तो पहला related कोशिन है ममता कालिया को किस नोबेल के लिए ब्यास समान आवार दिया गया था दोस्तों अंसर होगा दुखम सुखम नोबेल के लिए उसको ब्यास समान आवार दिया गया और ब्यास समान आवार क्या है दोस्तों एक literature आवार है यह सहित्य से related है नोबेलिस्ट यह सबको मिलता है दोस्तों एक कब शुरू हा था यह 1991 को शुरू हुआ था ओके सबसे पहला आवार 1991 में दिया हुआ था दोस्तों इसका founder कौन है इसको कौन देता है केके बिला foundation और इ और दोस्तों यह सिर्फ Hindi language वालंगो ही दिया जाता है जो किताब Hindi language में लिखा हुआ आता है और दोस्तों यह तीनों काफी important है कि 2017 में मिला था ममता कालिया को दुखम सुखम के लिए और 2015 में किसको मिला था सुनीता जैन को किसके लिए खासमा के लिए और दोस्तों 2016 में सु इसके related से 7-8 कोसिना भी बढ़ रहा है अब लिख करके ले लिजिए कि इस बार किसना किसी shift में जरूर एक या दो कोसिन जरूर पूछे जाएंगे कोसिन नमर 3 है साइना नहवाल किस राज्य से हैं अमसार भगा हर्याना से हैं इसके related हम काफी चर्चा कर चुके हैं LP एक्जाम में इसके लिए मैं separate वीडियो बनाया है कौन सा प्लेयर किस राज्य से हैं उसको जाके आप देख सकते हैं किलिए next वाल लिखते हैं तोस्तों को इन लिखित में से कौन एक परजीवी पोधा है इन में से कौन एक परजीवी पोधा है दोस्तों ये भी आया था NTPC एक्जाम में इसलिए मैं वहां से लिया है इसको बताए इसका अंसर क्या होगा यानि which of the following plant इसे पारासैटिक प्लान पारासैटिक प्लान अब तो जानते नाम है कुछ आनि होगे परजीवी पोधा क्या होता है परजीवी पोधा वो होता है जोकि दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है अपना खाना पोशण के लिए दूस्तों इसका आंसार होगा मस्रूम और यानि परजीवी पोधा है चलिए इसके रिलेटेडD कुछ วुच कॉ नाम है यानि कुछ जीव के नाम है जो की परजीवी है जैसे के राउंड वार्म, फ्लाट वार्म, थोनी हेड़ेड वार्म और यह भी टीक्स, लीचेस, लाइस यह सब परजीवी हैं एक्जाम में इससे कोशिन आते हैं कि आपको चार अफ्सन देदेगा और वहां से पुछेएगा कि इन में से कोन एक परजीवी पोधा है, परजीवी जीव है, इस तरह के सवाल आते हैं, इसलिए यह सब एक्जाम्बल को ध्यान से रट लीजे, टीक्स, लीचेस, लाइस, रा फ्रम दा मोटर कर एक्जास्ट, देट कॉजेस मेंटल डिजेज, मानसिक बीमार होता है, बताए, इन में से कौन सा पलिटांड है वो, दोस्तों इसका अंसर होगा, अप्शन ए, यानि लीड, या लीड से होता है, और दोस्तों इसको भी नोट डान कर लिजे, सिफ प्रेंड स्वाल लेते हैं, नेक्स्ट ए, कोशी नमर सिक्स, ये पिरियोडिक टेबूल से है, आप तो जानते हैं, रेल्व एक्जाम का फेबरेट पिरियोडिक टेबूल है, इससे तो वो हर सिफ्ट में दो कोशीन जरू डालता है, बताए, ये तो फिर पचास मार का जीके समझाया था, अगर नहीं देखे हैं, तो जाके देख लिजे, फिर भी एक बार समझाया रता हूँ, ये है आपका पिरियोडिक टेबूल, ये है फार्ट पिरियोड, ये है फ्रियोड, मैंना आपको समझाया था, ओके एक पिरियोड के लेप्ट से राइट तक जाएंगे, तो जो element यानि तत्तों का size घटता है, okay size decrease होता है, अगर sodium का size इतना बड़ा है, तो meganisium का size थोड़ा घट जाएगा, और alminium का size और भी तोड़ा घट जाएगा, उसके बाद silicon का size और भी तोड़ा घट जाएगा, तो सबसे बड़ा element यानि सबसे बड़ा तत्तो कौन है sodium है इसका अंसर sodium होगा exam में अगर पुछा गया कि सबसे बड़ा तत्तो कौन है fourth period में तो potassium होगा fifth period में rubidium होगा question number seven भी predictable से है बताए कि in which year mandelic periodic table was published यानि किस साल mandelic periodic table का प्रकासित हुआ था दोस्तों इसका अंसर होगा 1869 1869 में mandelic predictable published हुआ था question number eight है sandstone is which type of rock यानि sandstone किस प्रकार की चट्टान है sandstone को हिंदी में बोलवा पत्थर कहा जाता है आपके सामने चार अप्सन है यह हिंदी के अप्सन और यह इंगलिस के अप्सन दोस्तों इसका अंसर होगा sedimentary rock यानि कल चट्टी पत्थर sandstone एक कल चट्टी पत्थर है दोस्तों एक काफी important टबीक है अगर आप चाते हैं कि इसके उपर यानि चट्टा रख के उपर एक विडियो बने sedimentary rock, igneous rock, metamorphic rock इसके उपर एक विडियो बने तो मुझे comment में बताना मैं बना दो पर इसके regarding भी मैंने बहुत सारे data collect क्या है इसको रट लीजे कि sandstone भी एक sedimentary rock है slitstone slitstone भी एक sedimentary rock है cell भी एक sedimentary rock है modstone, clay stone conglomerate ओके यह सारे के सारे sedimentary rocks है और दोस्तों salt salt भी एक sedimentary rock है तो इसके बाद coal यानि koala यह सारे के सारे sedimentary rocks है दोस्तों next level question number 9 यह काफी important है Miss Universe Tattle Holder 2017 कोन है बताए 2017 के Miss Universe कोन है दोस्तों इसका answer होगा बताए वेला आप 4 अप्सवान है आपके साहने Demi Lick Nill Peters Demi Lick Nill Peters Miss Universe है 2017 के कुछ और भी data आपके साहने पेस करता हूँ देखे 2017 के Demi Lick Nill Peters 2016 के Iris Mittener 2015 के Pia Urchbatch इनका country कोन सा है Demi Lick का South Africa Iris Mittener का France और Pia Urchbatch का Philippines दोस्तों इसको भी धान से ट्रटल है 2016 का यह दोस्तों इस बार 2016 के बहुत सारे current air पुछे के थे इसका आने का chance काफी जाता है इसलिए Question number 10 है मोधु मक्सी के डंक में कौन सा envelope आया जाता है Which of the following is present in bee sting इसका अनसारों का मिथानोई के शिर इसको फर्मी के शिर भी कहा जाता है चलिए next सवाल देखते हैं Next सवाल यानने Question number 11 2th Enamel is made up of which of the following दान की परत किस चीज़ से बना हुआ होता है दोस्तों इसका अनसारों का अप्सन C यानि Calcium Phosphate से बना होता है Next सवाल यानि Question number 12 Nylon किस चीज़ से बनी हुई होती है बताए ये Nylon एक Polymer है इसका Monomor कौन सा है दोस्तों इसका अनसारों का Option A यानि Polyamide से बना हुआ होता है इसी तरह के और भी Polymer के Monomor जानना चाहते हैं तो देखे यहां पर पुरा का पुरा लिस्ट है इसको रट लिजे Polythene, Polythene का Monomor कौन सा है Ethylene एक्जाम में आएगा कि Polythene किस चीज़ से बना हुआ होता है तो आपको टिक करना है Ethylene में Ethylene का formula क्या आपको पता होगा CH2, CH2 यह इसका formula है वीडो को पॉच कीजिए और इसको रट डाले Polypropylene, जो Polymer है वो किस से बना हुआ होता है Propylene से, इसका chemical formula है PVC, तो उसने यह तो काभी बार एक्जाम में नहीं आया, आ सकता है सारा ने किस से बना हुआ होता है Vinylidin, chloride से उसके बाद Polysterine, Polysterine किस से बना हुआ होता है Sterine से, एक काफी बार एक्जाम में पुछा चुका है, यह SSC एक्जाम में पुछा चुका है, ओके, रेलोई में अब तक आपको, separately, ओके, अगर यहाँ पर रटना चाहते हैं तो पुछ करके रट लीजिए, चले, नेक्स सवाल पर चाहते है Q13 है, the organelle that makes ATP ATP का फुल्फरम आपको पता होगा Ardenosin Triphosphate Ardenosin Triphosphate हो क्या कहा जाता है Energy Currency और इसको कौन बनाता है अब तो जानते होंगे, इसको mitochondria बनाता है Okay, cell का mitochondria ATP बनाता है, दोस्तों, नेक्स सवाल यानि Q14 है, कालार बॉन को क्या कहते है कालार बॉन को क्या कहते है अंसर होगा इसका Option D, Clavicle Okay, Clavicle इसका सही अंसर है दोस्तों, यह सवाल Relio Group D के previous paper में आया था We get Morphin from what मतलब हमें Morphin कहां से मिलता है आप तो जानते होंगे, Morphin एक पेड से निकला जाता है उस पेड का नाम है Opium उसका scientific नाम क्या है Papa Bar Somniferum Okay, Papa Bar Somniferum आप इसको netवेंट सर्च कर सकते हैं मतलब इसको कि Morphin कहां से निकला जाता है दोस्तों, इसका अंसार होगा Fruit से, ओके, यह जो पेड का Fruit से निकला जाता है चले, next होगल लगता है, question number 16 यह भी कापी important है, बताए कि हमारे skull में, यानि इनसान की खोपड़ी में कितने हड़ियां होते हैं इनसान की खोपड़ी या human skull में कितने हड़ियां होते हैं बताए इसका अंसार क्या होगा दोस्तों, इसका अंसार होगा 22, okay, human के skull में 22 हड़ियां होते हैं और दोस्तों, chest में, यानि छाती में कितने होते हैं, 25 और arm में, okay, arm में कितने होते हैं 64 और स्कॉल में यानि खुपडी में 22 होते हैं चलिए next वाल लगते हैं दोस्तों next है question number 17 फिनल किस chemical का common name है बताएए फिनल इन में से किस chemical का common name है दोस्तों इस cancer होगा option 3 and carbolic acid चलिए मैं इसका अभी chemical formula दिखाता हूँ दोस्तों यह chemical formula of phenyl C6H6O आप तो देखे होंगे इस पार railway के LP exam में सारे shift में एक या दो कोसिन जरूर आते थे chemical chemical formula से इसलिए दोस्तों railway group D में भी 2-3 कोसिन जरूर आएंगे chemical formula से इसलिए दोस्तों आज से मैं जितना भी वीडियो गनाऊंगा सारे वीडियो में एक दो कोसिन जरूर डालूँगा chemical formula से इस तरह के difficult वाला ही डालूँगा इससे के आपका improvement हो चलिए next देखते हैं next question number 18 sodium tetraborate किस compound का chemical name है sodium tetraborate किस compound का chemical name है same question है बताए दोस्तों इस कांसार होगा borax borax का chemical name sodium tetraborate है और दोस्तों sodium tetraborate यानि borax का chemical formula क्या होता है Na2b4O710H2 Na2b4O710H2 चलिए next question देखते हैं what is the unit of astronomical distance astronomical distance का unit क्या है यानि खोगली और दूरी की इकाई क्या होता है यह हैं आपके सामने option दोस्तों इसका अंसार होगा light year यानि अलोग burst अलोग burst होता है astronomical distance का इकाई ओके चलिए next सवाल देखते हैं next सवाल यानि question number 20 Albert Einstein को Nobel Prize क्यों मिला था मतलब किस खोज के लिए मिला था आप तो जानते होंगे कि Albert Einstein ने बहुत सारे खोज किये थे उन में से किस खोज के लिए उनको Nobel Prize मिला था दोस्तों इसका अंसार होगा option B यानि law of photoelectric effect law of photoelectric effect के लिए Albert Einstein को Nobel Prize से समानेत किया गया था next question यानि question number 21 फर्मी इन में से किसका इकाई है निमी लिखित में से किसका इकाई फर्मी है इसका हिंदी वाला option भी देख लीजिए उके इन में से क्या होगा बताई दोस्तों इसका अंसार होगा length यानि option B लंबाई का इकाई होता है फर्मी दोस्तों फर्मी से क्या मापा जाता है? नुकलियस का radius, एटम के अंदर नुकलियस होता है? उस नुकलियस का radius diameter सा फर्मी से मापा जाता है वान फर्मी इकल टू 10 to the power minus 15 meter होता है दोस्तों next question, question number 22 Which acid is considered a basic chemical in industry? यानि उद्योग में मुल रसायान के रूप में कौन सा एसीड को माना जाता है अप्शन A में है कार्बोनिक एसीड, H2CO3, HNO3, नाइट्रीक एसीड, C में है सलफरीक एसीड और हाइड्रोकलोरीक एसीड दोस्तों इसका अंसार होगा सलफरीक एसीड, H2SO4 इसको दोस्तों Basic Chemical Industry कहा जाता है, उद्योग का मुल रसायान कहा जाता है और दोस्तों ये भी बता दूँ कि H2SO4 यानि सलफरीक एसीड को King of Chemicals कहा जाता है मतलब सारे केमिकाल का राजा, सारा केमिकाल का राजा कोन है? सलफरीक एसीड चले, next ओल लेटें Next question number 23 Night Vision Devices का मतलब है, राज को देखने के लिए जो डिवाइस सब यूज कहा जाता है कौन सा वेब यूज कहा जाता है? इनमें से कौन सा वेब उसमें यूज कहा जाता है? बताए Microwave और Infrared वेब, Ultraviolet वेब, Radio वेब दोस्तों इसका अंसार होगा Option B, Infrared वेब Infrared वेब यूज कहा जाता है राज को देखने के लिए Next question number 24 Fermentation of Sugar Leads to Heart याने चीनी के किंड़ोन से क्या प्राप्त होता है? Option में है इथाईल आलकोहल, मिथाईल आलकोहल, Acetic Acid and Chlorophyll इनमें से क्या पाया जाता है? मुझे आप comment box में बताईए ये question आपको करना है, comment box में इसका जवाब बताना है तो दोस्तों ये थे आज के सवाल, उम्मीद करता हूँ सबको पसंद आया होगा और साथ साथ सब कुस समझ में भी आया होगा अब आपको क्या करना है, दोस्तों इस वीडियो में लाइक कीजिए और साथ साथ अपने दोस्तों को भी share कर लीजिए और इसी तरह के आप अगर math के भी series चाते हैं reasoning के भी series चाते हैं, especially group D के लिए तो मुझे comment box में जरूर बताईए, मैं उसका भी शुरू कर दूँगा तो फिर मिलेंगे next video में धन्यवाद